नमस्कार दोस्तों यूटूब चैनल धीर जोर्म एक्सिसी में आपका स्वागत है तो देखिए आज एक क्लास 6 का एक्सरसाइट 5 का इंट्रोडक्शन है तो देखिए यहाँ पर हम कुछ कुछनों को कराएंगे तो देखिए यहाँ पर मालो पहला एक्जामपल है बी रेखा लिए 100 आशी का मधविन देखिए हमारा चीतर बना हुए तो देखिए बी रेखा सब्सक्राइंट 3 जो 10-11 कक मतलब Carn vak são बीच में ये पवांट एबी और बिच क्या है बराबर है डिके रहा और सी रेखा बीडी का मत्षी कब मत्रबंद्र एक एच सी रेखा है बीडी का मत्रबंद्र ये ते मैं प्रूंडब जितना दो उतना सीदी होगा तुम्हा लोगर यह पास है ए भी पास है जहां एक पोस्तित है दो अलूब बटाइए की यहां ॏ तिटीट है पी,的是 बी, एक लिवंगी सीदी है क्यूं बताई summar active भाबर पर और से बीर हो उसस्तित है A B C और D A की रेखा पर इस्थित है B रेखा खंड A C का मद्रूंद है जो B रेखा खंड है A C का मद्रूंद है इसका मतलब A B बराबर B C यह हमारा समिकर फश्ट बनी गया फिर कह रहा है C रेखा खंड B D का मद्रूंद है q де की किसका मद्धी दे बी दे डिट गें तो यहाँ पर को बीची दियां यहाँ फूल कol वर व मैं लिखेंगे समय करफ फस्ट वह समे कर सिकेंड आश्यापर बीची सी दिखहा है तो एबी बराबर बी सी तो बी सी किसके बराबर एबी यहीं हमको सिद्धी करना था कि यह जो एबी है यह वाला पार्ट और यह सीडी के क्या है बराबर है यह वारा सिद्ध्य हो गया देखते हैं नेश्ट कुष्चन किनी दो भुजाओं का देखे क्या होता है तिर्भुज में किनी दो भुजाओं की लंबाईयों का योग तीसरी बड़ी भुजाओं की लंबाईय से सद्ध्यों बड़ा होता है देखे किसी दो छोटी भुजाओं से यह चे है और चार है और दो भुजाओं की लंबाईयों का योग जो होता है तीसरी बड़ी भुजा कौन सी है एसी इसके लंबाई से सद्यों बड़ा होता है यानि दो छोटी भुजाओं का योग तीसरी भुजा बड़ी भुजा एसी की योग से अधिक होता है किनी दो भुजाओं की लंभाईयों का यहंग, किनी दो भुजाओं का लंभाईयों का जो योग होता है, तीसरी बड़ी-भुजाओ से सद्रेवब बढ़ा होता, अगर स्त्रेवज बनेगा, अब these have been, देखिए तो यहाँ पर हो जाएगा यह एक इतना है चार और यह 8.4 तो देखिए दो भुजाओं का योग जो है इस बड़ी भुजा से बड़ा है इसका तुर्भुज क्या है मारा संभो है यानि इस प्रकार से आप तुर्भुज बना लेंगे यहाँ पर देखिए 5 यहाँ देखिए AB AB PLUS BC बराबर बड़ी भुजा कौन सी है AC तो देखिए इसका योग जो है इससे अधिक है देखिए 5 प्लस 6 आठ ते 11 ग्रेटर देन 8 जो है अब यह 8 छोटा है 11 बड़ा यानि दो भुजाओं का योग जो है बड़ी भुजा से क्या है बड़ा है तो तुर्भु दो छोटी वजय कौन सी है चार और पांच तो इनका योग कितना हो जाएगा नौ तो इससे बड़ा है या नहीं बड़ा है अगर इन दो भुजाओं चोटी बड़ा एक तो तुरूज बनाना संभव है अब देखिए तरुज बनाते कैसे कोई भी भुजा आप खिच लीज यहां से रखके जहां पर आपको काड़ तो यह हो जाता है यह पांच है यह साथ है इस प्रकार से बन जाएगा यह यह योग की क्या है बराबर है अगर बराबर है या कम है दो छोटी भुजाओं का योग दो छोटी भुजाओं का योग या बराबर है या कम है तो तुर्भुज असंभव है क्या तुर्भुज बनेगा यानि तुर्भुज नहीं बनेगा अगर तुर्भुज इन दो भुजाओं का योग अधिक है तो तुर्भुज बनेगा इससे देखो यह आठ उच्छे छोट अगर छोटा है या बराबर है तो तुर्भुच कैसा होगा हमारा असंभव होगा यानि महीं बनेगा आप इसे घर पर बनाकर एक बार ट्राइजूर कर लेना कि इससे आपको किलियर हो जाएगा क्यों देखे नेक्स्ट पर लिखा घड़ी की सुयों का अन्स आप यानि इसमें अनन्स मपकर बताना यह पर प्यांस धीं गट्राइण होटा आप तोटल होता है तोटल कोई भी ब्रत हो वह थींसो साथ हंस का होता है तो देखिए अब टोटल हो गया 360 अब तुमको सिर्फ इतना बताना है देखे घड़ी की सुई में होते हैं एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा और यह बारा टोटल बारा पार्ट होते हैं उसमें से देखिए हमारे कलर या उन्हीं हमने कलर जानके कर दिया है कितने कलर हो गया पर दिया है है तो मतलब होता है या पर जैखे और येखिए सबसे पहले कितनाल रिखेंगे हम तुमके कितने से लोह होता है यानि 12 total कितने पार्ट हो गए हमारे 12 यन के तीनफंस को गडलना जो समझें इसके टोटल चार पार्ट में इसे एक फार अगर चार बाढ़ ओमें एक दो तीन चार तो हम नंस में अगर बात करें तो एक बढ़ जाए गांगे अब इसमें देखें इसमें कितने भाग हैं होते ही हैं तो इसमें लिखेंगे 12 में से कितना होते हुए जब अंस में बदलेंगे इन तो काटेंगे तो कितना है आगा बारा तियां 36 यानि यह 30 अंस होता है फिर यह 30 होता है फिर यह 30 होता है और 3 मिला के कितना हो जाता है नब्यान्स देखिए पार्ट कितना हो गया हमारा नब्यान्स हो जाता है एक पॉइंट जो होता है यह 30 अंस का होता है 30-30 के होते हैं तभी टोटल 12 होते हैं और 12 को 30 से गुड़ा कर देते हैं 360 हो जाता है अब देखते हैं यहां पर लगभाग आधी देखिए लगभाग नहीं कंफर्म है आधी आधा पार्ट क्या है किलियर है लिए हम लिखेंगे कैसे देखो यहां पर लिखेंगे 6 बटे 12 यानि 12 के 6 बहाग क्या है कलर है या हम देखो यहां पर समझिया पहले तो 6 बटे यानि चेकम से 6 दुना दो यानि एक बटे 2 यानि आधा आधा यहां पर अगर अंस में बदलना है तो 360 से गुड़ा करेंगे तो 360 से गुड़ा करेंगे तो 2 से कट जाएगा तो हमारा 180 यानि यह 180 आगया यह टोटल कि देखो यह 90 था इतना और यह 90 टोटल कितना हो गया तोटल हो गया है हमारा 180 अगर हमको प्रतिसत में बदलना होता तो हम देखो यहां पर हमने किसे बताया गुड़ा करने को 100 से यानि 100 से गुड़ा करते तो यह दो से काटेंगे यानि 50% 50% मतलब होता है आधा और देखें यहां पर भी समझें एक दो तीन चार पांच से साथ आ आठ चारतियां बारा फिर तीन से इसको काटेंगे तो आजाएगा 120 अब 120 गुड़े दो यानि कितना हो गया 240 अंस यानि यह हमारा जो होगा 240 अंस अच्छा अब यह अंदर अगर बात करें तो इसमें कितना होगा देखो आठ हो गया 9 10 11 अब तो पार गिन लेते हैं आठ त से पूछ ले साधा यह कितने अंस का होगा तो चार बटे बारा बटे तीन सो साथ देखिए चार से चारतिया बारा तुइन से इसको काटेंगे 120 तो हमारा आ जाएगा 120 अब 120 यह 240 से टोटल हो जाएगा 306 इस प्रकार से आप घड़ी की सुईयों को निकाल लेंगे देखें नेक्सTर्समपल कोडू के प्रकार देखें कोड होते पाज प्रकार सी मिूण कोड समकोड अधिक प्र His cannot को अगोजेसे माल नब्बे से कम मैंने जैक मना जागा मना जाएगा नियून कोड यानि 90 से कम है और 0 से अधिक है भले ही यह कर 10 अंच होता है यह कौन सा मैंना जाएगा यह जोड़ा होता है ज्यादा होता है यह होगा हमारा संक्ष पर Sy teotalia कुल नवंवंत कम नभी इनस कौंश ज्याद़ है फिर लो पर दिछान अधिक हो अधिक हो ता यहां बे उस ता इंस उङना कम हो सब्सक statistics और अधिक होता है यानिह नवी ये कितना हो गया नवी ये करे मालो 120 आनस है तो ये यह अधिक को ड है ये अधिक है के दिक हो दोनों कोडो इस था सब दरुन कोड धुजह सबसंतों कितने अभी सब्से आसानत है बस पटक्र से उठाओ रहेखाि टूई कितने अंसकाद हो गया 1807 SMPOAR को संस्कोट इसक्स कि कि काता है कर है यह का देखु अभी so बेखार हो पूरा आंग करा यानि यह कोरा पार्ट होता है यह पूरा पार्ट होता है यह सथा anything ना कम होता आधा है ज्यादा होता अच्छा भी यहदा देख लिए फिर एक होता थिर्भूज इनहीं तीन क्या अधक भी होता है कैसे जिसे निोन कोड़ होता है जीरो से दिक और काम तो इसला है यह तो इसमें तभूज में क्या होता है नब्वें से अधिक है नहीं तो यह नाम हो गया निवन कोल इसका नाम हो गया है निहीं क्या है योग 180 होता है आप देखिए तो यह पहले क्या था संकोर था आप क्या बन गया यह संकोर तिर्भूज इसी प्रकार से यह अधिक नाम हो गया अधिक कोड तिर्भूज इस प्रकार से आप ध्याल रखेंगे देखते हैं नेक्स्ट कुश्चन अब बताना है भुजाओं के आधार पर तुर्भूट तो देखें भुजाओं के आधार पर तुर्भूट कितने प्रकार से होते हैं तो एक होता है संभाव तुर्भूट दूसरा संद्विवाह तुर्भूट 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 संबाल होता है संबाव सम्मीं होता बराबर वाव में हो जाए इसकी तीनों बुझाया बराबर होते हैं तो प्रतेख गौड 60 हंस का होता है क्यों होता है कोई भी तिर्वुजो एक सब्सक्राइब होता है अगर कोई भुजा बराबर नहीं है तो कोई भी कोड हमारा बराबर नहीं होगा अब देखते हैं और लोग्छा बराबर दुन कोड बराबर होंगे तो अगर एक भी भुजा बराबर नहीं है तो एक भी कोड बराबर नहीं होगा अब देखते ही यहां पर हमने चीतर बनाए हुआ है तो देखें यहां पर अब दोनों क्या होंगे बराबर होंगे क्योंकि सम्दिवाओ है एक 45 और फिर नब्बे इसको जोड़ेंगे सब्सक्राइब किसी भी प्रकार का हो सकता है यहां पर बाकी दो भुजाएं बराबर है यानि एक बी और बीसी तो कोड़ बी और को गयाद करना अनिकाल तो यह कितने का बचा होता है सक्षोरष सक्षाद करता है तो तो नहीं हो किस रख़न सब्सक्राइब नियुकर 80 के होता तो 80 कि निकाल दें तो तो इसे ना कोई बराबर होती और ना कोई कोड बराबर होता है कि कि ना तो कोई भुजा बरावा होती ना कोई अच्छा इसमें एक पॉइंट और आयाता है कभी कभी सवाल पूछ लेता है अब इसमें सबसे बड़ी भुजा बता कौन से है यानि भुजा घटते करम में लिखना है देखे सबसे बड़ी भुजा तो हमारी है सबसे बड़ी भुजा फिर थोड़ा उससे छोठी कौन से यानि थोड़ा उससे छोटी यह कि यह उससे छोटी है कि यह अगर आपसे आप है अब क्यों यहाँ यहाँ पर हमने बनाया है हमने कुछ भी मान रख दिया मालो यहां पर अगर हम लिख देते हैं तो के सव हो जाता अब देखें यहां पर 20 लिखा है इसका मेटर समझे है देखें सबसे बड़ा कोड तो उसके सामने की भुजा सबसे बड़ी होगी यानी A.C. जुन होगा, सबसे बड़ा होगा असब से छोटा कोर कौन सा है 20, तो इसके सामने अले कोर सबसे छोटी होगी सबसे छोटी, यानि A.B. और सबसे बड़ी A.C. अब बच्ची जो, वो क्ऊण सी बच्ची यह, B.C. तो सबसे बड़ी भुजा यह प्रॉस्थ ॐ उससे चोटी यह अद इसमें बताए शबसे बड़ा Cowusa कौन सी यह जो सबसे बड़ा कोर 50 तो उसके सामने की B प्रेक्टिकल कर लिए घर पर बना कर आप देखते हैं इसमें भी जान बुझ के गलत बनाया है ताकि आपको किलियर हो जाए जिसे आप सबसे छोटी बुझा आपको यह लगती है लेकिन हम बताएंगे कि सबसे चोटी बुझा यह है क्यों अब बता रहें सबसे बड़ी बु हमने जान बुझ के गलत बनाया है जब इसको पट्री परकार से नात के बनाएंगे तो आपको इसका रियल वयलू आएगा आप देखे आप बीच में कौन बची अब बची है हमारी बीसी तो सबसे बड़ी बुझा यह जो है बड़ी बुझा है बीसी से और बीसी बड़ी यह जोड़ी सबसे चोटी इस परकार से अफ ज्याद कर लेंगे अब ह newly prize है यह चारो जैनी बराबर होते हैं यह यहीं लंबाई और गुड़े चोड़ाई यहां पर लंबाई गुड़े चोड़ाई और पर निकाल तो देखे इसको एक दो तीन चार और चारों भुजाये बराबर होती है जिसे मालनों यह दस है तो टोटल कितना होगे दस बीस तीस चालिस यह हम कह सकते हैं दश चार से गुड़ा कर दें चितनी भुजा हो और चारसे अगल ना वार यह दस तो आपन्द्रा फ़्री अपर III veteran 25 35 35 आइं तीस हो गया तो यह पिर एसा करते हैं दस और जोड दें तो कि यह पंदराव दो से गुरा करते इसका होता चौड़ा इसका आयत का क्या होता है परिमाफ होता है अब देखते यह होता है है एक प्रकाप से गन हो गन Congress से बनता इसे लूडू का पासा अो इसमें होगा उसमें 6 सटा होती है बस्केस हो के सदियों कितने होते हैं है ऐड़ जाय कितने कर दिन कर दिक बताएंगे इस सामने वाला फ्रण्ट है इंपर से खुलता है भकन वह और यह कौन सा है इसमें सता कितने होते हैं तो कि सता आयतों से आयत 7 इड को मान सकते हैं इसमें 6 सता होते हैं और यह सेम के पीछे दूसरा यह तीसरा यह चोथा यह फिर यह 6 और कोने देखें 2 3 4 4 ये कोने है और 4 इधर 3 4 ये य forgiveness total क्तने होग वी फिर वह एक अभी दो 3 4 जारी है और 4 एक इडो 3 4 नीचे हो ये 1 2 3 4 लृटतर हो आप किस में आपको 18啦 खास बात दतानायार यह जब जब भी सिंद देखते हैं तो देखे सम में केवल तीन सता देख सकते हैं, एक, दो, तीन, आप तीन से ज़्यादा अधिक नहीं देख सकते हैं, भले ही आप केवला सीसे के पास रख कर देखें, या आप एटे को कहीं पर लटका दें, या आप लटक कर देखें, आप तीन से ज़्यादा अधिक सताएं नहीं देख सक कर दें लाइक और सब्सक्राइब करने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद कर दो